दोस्तों, मेरी आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी छोटी छोटी ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा जिन्हें यूज़ करके आप अपने यूट्यूब चैनल को जल्दी ग्रो करा सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं उन पांच छोटी छोटी ट्रिक्स के बारे में तो मेरी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरी कोई भी आने वाली वीडियो आप मिस ना करें। दोस्तों, ट्रिक नंबर एक है यूट्यूब एसईओ। यूट्यूब एसईओ के जरिए आप अपनी वीडियो को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं ताकि आपकी वीडियो यूट्यूब सर्च में रैंक करे, और ये सारा काम आप बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। यूट्यूब एसईओ में आपकी वीडियो का टाइटल आता है, डिस्क्रिप्शन आती है और कीवर्ड आते हैं। आपकी वीडियो का जो टॉपिक होता है उसका मेन कीवर्ड और उससे रिलेटेड एक या दो कीवर्ड मिलाकर आपको वीडियो का टाइटल लिखना होता है। इसी तरह जब आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो उसमें भी वीडियो के टॉपिक से रिलेटेड दो या तीन कीवर्ड आपको ऐड करने होते हैं, तब आप उसका डिस्क्रिप्शन लिखते हैं। और इसी तरह वीडियो के कीवर्ड सेक्शन में आपको उस वीडियो के पूरे टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी सारे कीवर्ड ऐड करने होते हैं। तो इस तरह से मिलाकर आप अपनी वीडियो को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं यूट्यूब एसईओ के जरिए। अगर ये सारे काम आप सही से करते हैं और आपकी वीडियो की ओवरऑल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है तो आपकी वीडियो यूट्यूब के सर्च रैंक में आ जाएगी। मैं ये नहीं कह सकता कि आपकी वीडियो नंबर वन पर रैंक करने लगेगी यूट्यूब में, लेकिन अगर आप एसईओ को अच्छे से करते हैं तो आपकी वीडियो पर ऑर्गेनिक सर्च के थ्रू व्यूज आने लग जाएंगे। दोस्तों, ट्रिक नंबर टू है वीडियो का थंबनेल। यूट्यूब एसईओ के बाद अगर आपने वीडियो का एक अच्छा सा थंबनेल भी क्रिएट कर लिया तो इसका एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलना आपके लिए तय है। यूट्यूब वीडियो के लिए थंबनेल बनाने के लिए आप फोटोशॉप की मदद ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको फोटोशॉप के स्किल्स आने चाहिए, आपको फोटो एडिट करने की नॉलेज होनी चाहिए, तो ही आप फोटोशॉप के जरिए एक अच्छा थंबनेल बना सकते हैं। लेकिन अगर आप कम समय में थोड़े एफर्ट लगाकर एक अच्छा वीडियो थंबनेल बनाना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कैनवा। कैनवा की मदद से आप कम टाइम में थोड़े एफर्ट लगाकर एक बहुत अच्छा थंबनेल क्रिएट कर सकते हैं। कैनवा में आपको कई सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे थंबनेल बनाने के लिए, जिनकी मदद से आप एक अच्छा थंबनेल क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, ट्रिक नंबर तीन है कंटेंट राइटिंग। आप सोच रहे होंगे कि कंटेंट राइटिंग का काम तो ब्लॉगिंग में है, यूट्यूब में इसका क्या काम, लेकिन ऐसा नहीं है। यूट्यूब में भी कंटेंट राइटिंग काफी इंपॉर्टेंट है। आप जिस टॉपिक पर भी वीडियो बनाते हैं, यानी कैमरे के सामने आकर आप यूट्यूब में जो भी बोलते हैं, अगर उसे बोलने से पहले आप उसे लिखते हैं और फिर बाद में आकर कैमरे के सामने बोलते हैं, तो इस तरह से आप व्यूवर्स के सामने टॉपिक को अच्छे से रख पाएंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप बिना लिखे बोलेंगे तो आप गलत ही बोलेंगे। कई सारे यूट्यूबर ऐसे हैं जो बिना लिखे बोलते हैं और वो बहुत अच्छा बोलते हैं। अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप जिस टॉपिक पर भी वीडियो बनाने वाले हैं उस टॉपिक को पहले लिखें, फिर उसमें आपको जो भी फालतू लगे उसे आप एडिट कर दें, उसके बाद उस टॉपिक पर वीडियो बनाएं। इससे यूजर्स को आपके वीडियो में अच्छे से नॉलेज मिलेगी, आप सारी चीज़ें उनके सामने सही से एक्सप्लेन कर पाएंगे और इस तरह से आप वीडियो की ड्यूरेशन में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कवर कर लेंगे और व्यूवर्स आपके वीडियो के साथ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। दोस्तों, ट्रिक नंबर चार है वीडियो एडिटिंग।
वीडियो एडिटिंग भी यूट्यूब के लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी मैंने आपको पहले तीन ट्रिक्स बताई हैं। देखिए, आज के समय में जो भी यूट्यूबर यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करता है वो एडिट करने के बाद ही अपलोड करता है, लेकिन वीडियो एडिटिंग में आप ऐसा क्या कर सकते हैं कि आपकी वीडियो यूजर्स को ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे, वो ही आज मैं आपको अब बताने वाला हूं। तो इसके लिए आपको professional editing video software use करने होंगे, जिसमें मैं आपको रेकमेंड करूंगा फिल्मोरा। अगर आप बिगिनर हैं और आपको एडिटिंग की नॉलेज नहीं है तो फिल्मोरा आपके लिए काफ़ी अच्छा है। फिल्मोरा ईजी टू यूज़ है, आप आसानी से इसे यूज़ कर सकते हैं, इसके थ्रू अपनी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। फिल्मोरा में आपको कई सारे अच्छे वीडियो इफेक्ट भी मिलते हैं जिन्हें आप अपनी वीडियो में ऐड करके वीडियो को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। वीडियो एडिटिंग के लिए आप एडोब प्रीमियर प्रो को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये फिल्मोरा के जितना आसान नहीं है यूज़ करना। इसके लिए आपको प्रोफेशनल ट्रेनिंग लेनी होगी। इसमें कई सारे इफेक्ट हैं, लेकिन अगर आप प्रीमियर प्रो को ऑपरेट करना सीख जाते हैं तो आप एक बहुत अच्छी क्वालिटी की वीडियो एडिट कर सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए। दोस्तों, वीडियो में अब तक मैंने आपको चार ट्रिक बताई हैं और अब बारी है ट्रिक नंबर पांच की। दोस्तों, ट्रिक नंबर पांच है गूगल एड। वीडियो में मैंने अब तक आपको जो चार ट्रिक बताई हैं वो बिल्कुल फ्री हैं, लेकिन गूगल एड में आपको कुछ पैसे इन्वेस्ट करने होंगे अपने चैनल को ग्रो करने के लिए। दोस्तों, गूगल एड के जरिए वीडियो प्रमोट करना काफ़ी आसान है। इसमें आपको अपनी ईमेल आईडी के जरिए गूगल एड में साइन अप करना होता है, उसके बाद अपनी एड क्रिएट करनी होती है और फिर आपका आपकी वीडियो जो है वो प्रमोट होना शुरू हो जाती है गूगल ऐड के जरिए। गूगल ऐड के जरिए वीडियो को प्रमोट कैसे करना है, अगर आप इस टॉपिक पर एक अलग से वीडियो चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए, मैं इस टॉपिक पर भी आपके लिए एक वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों, यही वो पांच ट्रिक्स हैं जिन्हें यूज़ करके आप अपने यूट्यूब चैनल को जल्दी ग्रो करा सकते हैं। और दोस्तों, अब आपको कमेंट करके बताना है कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसे लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।